भगवान विश्णु जी और माता लक्ष्मी जी, एक बार भगवान विश्णु जी शेश्नाग पर बेथे बेथे बोर हो गए, और उन्होंने धर्ती पर घुमने का विचार मन में किया, वेसे भी कई साल बीट गए थे धर्ती पर आये, और वह अपनी आत्रा की तेयारी में लग गए, स्वामी को तेयार होता देखकर लक्षमी माने पुछा, आज सुबर सुबर कहा जाने की तेयारी हो रही है, विश्नु जी ने कहा है लक्षमी मैं धर्ती लोग पर घुमने जा रहा हूँ, तो कुछ सोचकर लक्षमी माने कहा, ही देव क्या मैं भी आपके साथ चल स भगवान विश्नु ने दो पर सोचा फिर कहा एक शर्ट पर, तुम मेरे साथ चल सकती हो, तुम धर्ती पर पहुंचकर उत्तर दिशा की और बिल्कुल मत देखना, इसके साथ ही माता लक्षमी ने हां कहके अपनी मनवाली, और सुबह सुबह मा लक्षमी और भगवान जदू कर धर्ती को देख रही थी, और भूल गई कि पती को क्या वचन दे कराई है, और चारो और देखती हुई कब उत्तर दिशा की और देखने लगी पता ही नहीं चला, उत्तर दिशा में मा लक्षमी को एक बहुती सुन्दर बगीचा नजर आया, और उस तरफ से भीनी भीनी खुश्बु आ रही थी, और बहुती सुन्दर सुन्दर फुल खिले थे, यह एक फुलो का खेत था, और मा लक्षमी बिना सोचे समझे उस खेत में गई और एक सुन्दर सा फुल तोड लाए, लेकिन है क्या जब मा लक्षमी भगवान विश्नु की पास वापस आई तो उन्होंने भगवान विश्नु से इस भूल की माफी मागी, तो भगवान विश्नु ने कहा कि जो तुमने जो भूल की है उसकी सजा तो तुम्हे जरूर मिलेगी, जिस माली के खेत से तुम नए बिना कुछे फुल तोड़ा है, यह एक प्रकार की चोरी है, इसलिए चुपचाप सर जुका कर हां कर दी आजकल की लक्ष्मी तुड़े थी, और मालक्ष्मी एक गरीब ओरत का रूपधारन करके उस खेत के मालिक के घर गई, घर क्या एक जोपा था, और मालिक का नाम माधव था, माधव की बीबी, दो बेटे और तीन बेट्या थी, सभी उस खेत में काम करके किसी तरह से गुजारा करते थे, मालक्ष्मी जब एक साधारन और गरीब ओरत बन कर जब माधव के जोपटे पर गई तो माधव ने पुछा बहिन तुम कोन हो, और इस समय तुम्हें क्या चाहिए, तब मालक्ष्मी ने कहा, मैं एक गरीब ओरत हूँ मेरी देख भाल करने वाला कोई नहीं, मैंने कई दिनों से खाना भी नहीं खाया, मुझे कोई भी काम दे दो, साथ में मैं तुम्हरे घर का काम भी कर दिया करूगी, बस मुझे अपने घर में एक कोने में आसरा दे दो, माधाव बहुत ही अच्छे दिल का मालक था, उसे दया आ उसमें खुश रह सकती हो तो बेटी अंदर आ जाओ, माधाव ने मा लक्षमी को अपने जोपने में शरन दे दी, और मा लक्षमी तीन साल उस माधव के घर पर नोकरानी बन कर रही, जिस दिन मा लक्षमी माधव के घर आई थी उससे दुसरे दिन ही माधाव को इतनी आमद माधव हमेशा सोचता था कि मुझे ये सब इस महिला के आने के बाद मिला है, इस बेटी के रूप में मेरी किस्मत आ गई है मेरी, और अब 2-5 साल बीट गए थे, लेकिन मा लक्षमी अब भी घर में और खेत में काम करती थी, एक दिन माधव जब अपने खेतों से काम खत्म करके घर आया तो उसने अपने घर के सामने दुवार पर एक देवी स्वरूप गहनों से लगी एक ओरात को देखा, भ्यान से देखकर पहचान गया और ये तो मेरी मुझ बोली चोथी बेटी यानी वही ओरत है, और पहचान गया कि यह तो मा लक्षमी है, अब तक माधव का पुरा परिवार बाहर आ गया था, और सब हैरान होकर मा लक्षमी को देख रहे थे, माधव बोला है मा हमें माफ कर, हमने तेरे से अनजाने मैं ही घर और खीत में काम करवाया, हमा ये किसा अपराध हो गया, हमा हम सब को माफ कर दे, अब मा लक्षमी मुस्कुराए और बोल तुम हिसारे सुख मिलेगे जिसके तुम हगदार हो और फिर मापने स्वामी के दुवारा भेजे रत में बेट कर बेकुंद चली गई साथ बेकुंद धाम चली गई अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबक्रेप करे धन्यवाद